तो एक अफवाज जिसने गीता प्रस के बंद होने की खबर आती है और एक मैसेज सोशल मीडिया पर वारल किया जाता है कि पैसे नहीं होने के करण गीता प्रस में छपाई बंद होने जा रही है लेकिन इस मैसेज की सच्चाई क्या है? क्या सच में गीता प्रेस में ताला लगने वाला है? इस रिपोर्ट में आपको दिखाते हैं जर्चा का विशय बन गया है जिससे देखने के बाद इस सवाल लाजमी है इन दिनों सोशल मीडिया पर एक मैसेज वाइरल हो रहा है जिसमें लिखा है कि अब गीता प्रेस बहुत जल्द बंद हो जाएगा गीता प्रेस के पास कर्मचारियों को देने के लिए पैसे नहीं है गीता प्रेस को ले करके एक बार फिर से उसकी छवी को खराब करने के लिए सोशल मीडिया के जरीए एक फरजी मैसेज का जो है इस्तमाल किया जा रहा है आप देखेंगे मेरे मुबाइल में मैं आपको दिखाऊं कि एक मैसेज हो रहा है कि गीता प्रेस के नाम पर सोशल मी इसको जानने के लिए हम गीता प्रेस के अंदर चलते हैं और यह जानने की कोसिस करते हैं कि गीता प्रेस की जो यह मैसेज है उससे इसका क्या कुछ कनेक्शन है वीडियो वाइरल होने के बाद इंडिया न्यूस की टीम गीता प्रेस पहुंची गीता प्रेस के नाम पर सोशल मीडिया में ठगी का गोरख खंदा शुरू हो गया है एक मैसेच कई दिनों से वाइरल हो रहा है जिसके मताबिक बीते सौ सालों से हिंडूों की धार्मिक आध्यात्मिक पुस्तकों का किफायती मुल्य पर प्रकाशन करने वाला गोरख पुर का गीता प्रेस बंध होने वाला है यह मैसेच कई दिनों से चल रहा है जिसमें कहा गया है कि गीता प्रेस अपने करमचारियों को वेतन देने के स्थिती में नहीं है क्योंकि वो सारी पुस्तकें बिना लाब के बेचते हैं और आगे मैसेच में लिखा है कि धर्म को बचाना है तो इस मैसेच को 20 लोगों को फॉरवर्ड करें हाला कि इस मैसेच में किसी का नाम नहीं है और नहीं सीधे तोर पर कोई राशी की मांग की गई है गिता प्रेस को लेकर के जो मैसेच चल रहे थे जो अफ़ाओं का दौर चल रहा था उसको लेकर के अभी हम गेट से अंदर आए हैं लेकिन वीडियो वाइरल होने के बाद गीता प्रेस का कहना है कि कुछ संगठित और समाजिक तत्व लोगों की धार्मिक भावना का शोशन कर चंदा वसूली कर रहे हैं ये खेल 2015 से ही चल रहा है जब गीता प्रिस में कर्मचारियों के हर्ताल हुई थी पिछले साल में गीता प्रिस के विवस्था विभाग ने बकाईदा बयान जारी करके कहा था कि ना तो गीता प्रिस खाटे में है और ना ही बंद होने की कोई आशंका है सस्ती तरों में धार्मिक किताबे चापकर भी संस्था आर्थिक रूप से सक्षम है कि परमांड कि आउ सकता क्या है आप सारी मसीनों को चलते वे देख सकते हैं हमारी सारी ब्रांचे यवालव और इंडिया इस ब्रांचेज हमारी हैं हर जब ठीक टेंच से कारिकर रही है हर जब पुष्ट के हमारे दुकंदार्णों को उफ्लब्द हो रही है और निरेंतर गीता प्रेस अपने यथा संभाव मैक्सिमन प्रोडक्शन करके आपूर्ती कर रही है इसमें किसी तरह की कमी नहीं है और ना किसी तरह की कोई समस्या गीता प्रेस में अंठानवे सालों से गीता प्रेस में अनवरत छपाई जारी है जिन में आज तक किसी तरह की समस्या नहीं आए मतलब है कि गीता प्रेस के खिलाब ये एक सोची समझी साजिश चल रही है इस ब्रह्म में श्ट्राइक की गई थी कि गीता प्रेस परमंधन हमें सरकारी वितनमान से कम दे रहा है जिसके लिए हम लोग हमारे प्रतनिरी कानपुर लेबर कमिशनर के यहां तक गए थे और करमचारीयों के प्रतनिर भी गए थे वहां उन्होंने असपष्ट कर दिया कि गीता प्रेस जो भी बितनमान दे रहा है वो सरकार के दोरा सुकृत में तनमान से ज्यादा दे रहा है उसके बाद उन्होंने वापस आकर अपनी हर्ताल बिना सर्थ समाप्त कर दी थी उसी समय से मैसेज का दोर सुरूआ है और ये दिखाई भी लेता है जो वर्टसप पर जो मैटर आते हैं उसमें वही भासा वही पुरानी तारीख वाइरल मैसेज के बाद हो सकता है कि कुछ लोगों ने गीता प्रस के बंद होने वाली ख़बर को लेकर पैसे भी दिये हो लेकिन ये धर्मदान किनकी जेवों में गया वो पता नहीं अगर बंद होना रहता है कि इननी मांगी मांगी मसीने इसमें नहीं आती आपको इसकी जानकारी है कि मैसेज आया इस तरह का आप लोग का कभी कोई विवाद ऐसा कुछ हुआ हो जिसको लेकि ये मैसेज आप परशारी थिया हो मैसेज की परताल में पता चला ये पूरी तरह से गलत है और ये किसी की शरारत तो है साथी ठगी करने का नया तरीका और ठिकाना भी हमारी परताल में मैसेज पूरी तरह से पेक साबित हुआ हमारे साथ राजेज जी मौझूद है ये पूरा प्रोडेक्शन का काम देखते हैं इनसे भी बात कर लेते हैं मैसेज जो आ रहा है कि गीता प्रेस के पास पैसा नहीं है गीता प्रेस बंद होने वाला है सहनबूती की जरूरत है इसके आड़ में तमाम जो है सोसल मीडिया के जरिये धनुगाही की बात चल लिए कितनी सचाई इन बातों में लाखो करोणों लोगों की आस्था का केंदर गीता प्रेस की पुस्तकों को लेकर जिस तरीके से उसके बंद होने के अफ़ा फैला कर जाल साजों द्वारा ठगी की जा रही है इससे मिस्चित रूप से लोगों को सतर्क होना पड़ेगा ताकि लोग गीता प्रेस और धर्म के नाम पर ठगे न जाएं पुरखपूर से संबादा ता सुशील कुमार की साथ इंडिया न्यूज उत्तर प्रदेश उत्तरा खान